Hello everyone, welcome to my YouTube channel. मेरा नाम है Shahadat ansari. आज हम बात करने वाले हैं assets और liabilities के बारे में। ये वही एसेट और liabilities हैं जिसमें अमीर तो अमीर होता चला जाता है और गरीब तो गरीब होता चला जाता है, सिर्फ कुछ आदतों के वजह से, कुछ माइंडसेट्स के वजह से। क्योंकि जो रिच पीपल होता है और अच्छा माइंडसेट होता है वो हमेशा ही एसेट जोड़ता है, और जहां आम लोग हमेशा liabilities जोड़ते रहते हैं। तो इसके बारे में आज थोड़ा डिटेल में बात करेंगे। तो एसेट और liabilities होते क्या है उसको जान लेते हैं। तो सबसे पहले आते हैं एसेट पे। एसेट क्या होता है? तो एसेट का मतलब हिंदी में जो होता है वो होता है संपत्ति। एसेट होता क्या है? एसेट वो होता है जो आपकी कंपनी में या आपको खुद में ही आपको ऐड वैल्यू करता है, ऐड मनी करता है। एसेट में वो सारी चीज़ें होती हैं जो तुरंत आपके लिए कैश में कन्वर्ट हो जाती है, कैश में ट्रांसफ़र हो जाती है, या आप उससे इनकम जनरेट हो जाती है, उस चीज़ से आपकी इनकम जनरेट हो जाती है आपके बिजनेस में, आपकी दुकान में या आपके नॉर्मल लाइफ में। और एसेट वो होता है जो कंपनी और आपको प्रॉफिटेबल बनाए, आपके लिए बेनिफिट्स लाए और बेनिफिट्स करे, और आपकी कंपनी और आपकी लाइफ में ऐड मनी करे, ऐड वैल्यू करे। तो सवाल बनता है कि एसेट में क्या क्या चीज़ें आती हैं। तो एसेट में सबसे पहले आती है इन्वेंट्री, स्टॉक। आपकी कंपनी में, आपकी दुकान में जो भी स्टॉक है, इन्वेंट्री, वो सारी आती है Assets में। मतलब वो कन्वर्ट हो जाएगी आपको पैसों में, या आपकी वो सेल होगी तो आपको पैसे ही आएगा। तो मतलब वो आपके लिए मुनाफा है, आपके लिए घाटा नहीं है। दूसरा होता है प्रॉपर्टी, आपकी संपत्ति या आपकी फैक्ट्री या आपका घर, ये सब Assets में होता है, ये माइनस में नहीं जाता। और बहुत रेयर चांस होता है कि ये माइनस में जाता है जब आप इसको बेचते हैं। तीसरा एसेट होता है कैश। आपका जो कैश मनी है आपके बैंक में, वो आपका एसेट होता है, वो आपके लाइबिलिटी होता ही नहीं है। पैसा किसको बुरा लगेगा, तो पैसा फ़ायदा रहता है। और चौथा है इन्वेस्टमेंट। आप किसी भी म्यूचुअल फंड में, किसी भी आपने इन्वेस्ट किया है किसी चीज़ में भी, या आपने शेयर मार्केट में इन्वेस्ट किया है, या आपने कोई पॉलिसी ली है, तो वो सारा आपका आता है Assets में, वो लाइबिलिटीज़ में नहीं आता। पांचवा पॉइंट है मशीनरी। आपकी फैक्ट्री में मशीन लगी हुई है, आपके दुकान में कोई मशीन लगी है, वो Assets में आती है क्योंकि वो आपको इनकम जनरेट करके देती है, आपके लिए माइनस नहीं रहती। तो वो आपके लिए फिक्स एसेट होती है, लॉन्ग टर्म एसेट। बहुत सारे तरह के Assets होते हैं, तो मैं आपको बेसिक बता रहा हूँ। और कंपनी में जो व्हीकल हैं, मतलब कंपनी की जो गाड़ियाँ भी हैं, वो भी Assets में आती हैं, क्योंकि वो ट्रक आपका कोई फैक्ट्री का ट्रक है, वो आपके लिए इनकम ही जनरेट कर रहा है, इनकम बचा रहा है आपकी बाहर से, तो वो Assets में आता है। और दूसरी तरफ लाइबिलिटीज़, मतलब देनदारियाँ, अगर हिंदी में उसको कहें तो आपको देना है, देनदारियाँ आपकी रही है कि आपको पेबल करना हो किसी का, या आपके बहुत ज़्यादा एक्सपेंस है, आपके कार हैं, आपकी लग्जरी आइटम्स है, फालतू के एक्सपेंस है जिसमें आपको खर्च नहीं भी करना, आप फालतू का खर्च कर रहे हैं, और उससे उस चीज़ से आपकी कोई भी इनकम जनरेट नहीं हो रही, बल्कि वो कुछ दिन बाद डूब जाएगी, कचरा हो जाएगा, कार पुरानी हो जाएगी, या और कोई सी भी लग्जरी आइटम या फालतू में आप एक्सपेंस बढ़ा रहे हैं, इधर उधर टूर मार रहे हैं, वो सारी चीज़ अगर अनलिमिटेड हो जाती हैं तो लाइबिलिटीज़ बन जाती है आपके लिए। और लाइबिलिटीज़ में वो भी चीज़ें आती हैं जो आपकी फैक्ट्री में या आपकी एक दुकान में या आपके लाइफ में अच्छा परफॉर्म नहीं कर पा रही है और वो आपको माइनस पे माइनस करे जा रही हैं, तो वो आपके लिए लायबिलिटीज़ बन जाती है। अकाउंट के लैंग्वेज में डेबिट या सेल टैक्स या इनकम टैक्स, ये भी लायबिलिटीज़ में ही आता है। तो अपनी लाइफ में लायबिलिटीज़ को कम करें और एसेट को बढ़ाएं। चाहे आप जॉब नहीं भी कर रहे तो अपने assets खरीदें, एसेट लें। ऐसी चीज़ें मत करें कि मोर एक्सपेंस अपना बढ़ा लें। ऐसी चीज़ मत करें कि आपकी इनकम सौ रुपये हो और आपके एक्सपेंस, आपके खर्चे डेढ़ सौ हों या फिर नब्बे सौ या सौ से डबल हों, दो सौ हों। तो ऐसे एक्सपेंस मत बढ़ाएं, वो आपके लिए आगे चल के लायबिलिटीज़ बन जाती हैं। तो फोकस करें कि आप एसेट लें, एसेट पे फोकस करें। रिच पीपल हमेशा एसेट पे ही फोकस करते हैं, इसलिए वो और रिच हो जाते हैं। और वहीं हम मिडिल क्लास ये सोचते हैं कि हम ये ले लें, कार ले लें और अदर एक्सपेंस ले लें, महंगी घड़ियाँ ले लें, महंगे फ़ोन ले लें, तो वो हम लायबिलिटीज़ में लेकर आ जाते हैं अपनी चीज़ें जो आगे चल के हमें इनकम जनरेट नहीं करते। तो उन चीज़ों पे फोकस करें जो आपके लिए इनकम जनरेट करेगी, आपको बेनिफिट पहुंचाएगी, आपको प्रॉफिटेबल पहुंचाएगी। तो उन एसेट्स पे फोकस करें। अमीर आदमी और एक बिजनेसमैन हमेशा अपने एसेट पे फोकस करता है, उन assets पे फोकस करता है, लायबिलिटीज़ को कम करता चला जाता है। और कई बार ऐसे सिचुएशन भी होती है कि assets फ्यूचर में जाके लायबिलिटीज़ बन जाती हैं। तो इन सब चीज़ों को एनालाइज करना पड़ता है टाइम टू टाइम। तो मेरा तो यही कहना है कि आप अपने एसेट्स पे फोकस करें, ऐसी चीज़ें ढूंढें जो आपके लिए इनकम जनरेट करें, ना कि आपकी इनकम और लगा दे और उसको आउटपुट ना मिले। और लायबिलिटीज़ को आसान लैंग्वेज में भी बोले तो जहाँ पे इनपुट आ रहा है लेकिन आउटपुट कुछ मिल नहीं रहा, आप इनपुट तो दे रहे हो उसको लेकिन आपको आउटपुट मिल नहीं रहा, उससे कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा, उससे आपकी कोई इनकम जनरेट नहीं हो रही, तो वो आपके लिए लायबिलिटीज़ है। तो assets को अपनी लाइफ में लेकर आएँ और लायबिलिटीज़ को बहुत ही कम करें। अपने ओवर एक्सपेंस, अपने लग्जरी लाइफ के चक्कर में उसको कम से कम करें। और वीडियो अच्छी लगी तो आप लाइक शेयर ज़रूर करें, अपने फ्रेंड को, अपनी फैमिली को ज़रूर दिखाएं ये वीडियो और उनको बताएं कि assets की कितनी ज़रूरत है हमारी लाइफ में, ना कि लायबिलिटीज़ को। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और वीडियो ज़रूर से ज़रूर शेयर करना। और मेरे को अगली वीडियो किस टॉपिक पे हो वो कमेंट में मेरे को ज़रूर बताना, कमेंट ज़रूर करना। और वीडियो कैसी भी लगी आप मेरे को कमेंट में ज़रूर बताना और चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।